मध्य प्रदेश में 28 विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनावों में मांधाता सीट पर प्रचार जोरों पर है। कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए नारायण पटेल को भाजपा ने अपना प्रत्याशी बनाया है। खंडवा बीजेपी जिलाध्यक्ष सेवादास पटेल और पंधाना विधायक राम दांगोरे का कहना है कि नारायण पटेल की बीजेपी कार्यकर्ताओं ने उन्हें स्वीकार कर लिया है। लिहाजा इस आने वाले उपचुनाव में बीजेपी प्रत्याशी नारायण पटेल की जीत निश्चित है। हालाँकि ये देखना होगा कि कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आए नेता और कार्यकर्ता चुनाव तक ही बीजेपी की पंचनिष्ठा में विश्वास रखते हैं या आगे भी साथ निभाएँगे। बीजेपी जिलाध्यक्ष सेवादास पटेल और पंधाना विधायक राम दांगोरे से खास बातचीत की ANAADI TV के विशेष संवाददाता आशीष मंगल सोनी ने।
मांधाता विधानसभा क्षेत्र में मूंदी नगर पंचायत क्षेत्र में ज्योतिरादित्य सिंधिया आपसे कुछ ही देर बाद पहुंचेंगे। बीजेपी जिलाध्यक्ष सेवादास पटेल हमारे साथ है। सेवादास जी, संगठन के तमाम लोग पहुँच गए हैं, आप सिंधिया यहाँ पर बीजेपी के पक्ष में वोट मांगते नजर आएँगे।
पूरी तैयारी चल रही है और चार दिन पहले से पूरी तैयारी चल रही है और जिस सिंधिया जी का भी इस क्षेत्र में काफी प्रभाव है, उस प्रभाव का लाभ हमारे विधायक जी को मिलेगा और विधायक जी अच्छे वोटों से चुनाव जीतेंगे यहाँ पर।
यहाँ पर संगठन के तमाम नेता डेरा डाल चुके हैं, क्या लग रहा है आपको? ग्वालियर चंबल संभाग तो समझ में आता है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का गढ़ है, वहां पर संगठन की जरूरत है क्योंकि 22 लोग आए हैं, नारायण पटेल जी भी बीजेपी में आए हैं, तो अब यहाँ पर संगठन इतना, जो संगठन के तमाम आला नेता हैं वो पहुंच रहे हैं, कहीं कुछ गड़बड़ी की आशंका?
शंका कुशंका कुछ नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी में संगठन सर्वोपरि है और संगठन का कार्यकर्ता वो चाहता है कि हमको भी कुछ काम मिले, तो कार्यकर्ता ऐसा ये यज्ञ चल रहा है इसका इस चुनाव में हर कार्यकर्ता चाहता है कि यज्ञ में मेरी भी आहुति डली है, इसलिए उनको काम पर लगाया है। यहाँ पे
कार्यकर्ताओं के बीच में कोई नाराजगी?
इस विधानसभा में कोई नाराजगी नाराजगी कुछ नहीं है, सभी कार्यकर्ता सहयोग कर रहे हैं, पूर्ण ईमानदारी से काम कर रही है। किसी कार्यकर्ता पे सौ परसेंट भरोसा, एक परसेंट भी हमको कोई शंका कुशंका नहीं है यहाँ पर।
लेकिन स्थानीय स्तर पर जो मांगे थी उसको पूरी करने के लिए एक बार क्या फिर और यहाँ पर डिमांड की जाएगी?
शिवराज सिंह जी ने कहा है कि मैंने जो कह दिया है वो सौ परसेंट काम पूरा होगा, उसके लिए डिमांड पूरी करने की मतलब डिमांड की कोई जरूरत भी नहीं रहेगी, क्योंकि शिवराज सिंह ने और हमारे माननीय विधायक महोदय ने, हाड़ा जी ने सबसे जाके भोपाल में पहले बात करी, ये बात आप कर सको तो हाँ बोलो, उनने बोला ठीक है ये बात मैं कहूंगा। और यहाँ की जो घोषणा करने के पहले दो दिन पहले शिवराज सिंह जी के पास गए, हम भी गए थे, उन्होंने बोला यहाँ के घोषणा बाईस इक्कीस को वहाँ गए थे और तेईस तारीख को उन्होंने यहाँ की घोषणा करी थी।
यहाँ पर युवा विधायक पंधाना से हैं, राम दांगोरे भी हैं। राम दांगोरे जी, पंधाना छोड़कर मांधाता में ड्यूटी लगाई है संगठन ने, युवा चेहरे हैं आप, क्या समीकरण नजर आ रहे हैं फिलहाल मांधाता सीट पर?
देखिए, मैंने व्यक्तिगत रूप से भी इस विधानसभा में सर्वे करवाया है मेरी टीम से। युवा वर्ग, आदिवासी वर्ग और सभी समाज ये चाहते हैं कि शिवराज सिंह चौहान की सरकार बने पिछले सवा साल में ना समय पर बिजली मिली, ना यूरिया मिला, ना संबल योजना का फ़ायदा मिला, ना कन्यादान के इक्यावन हज़ार रुपए खाते में आए हैं और बाकी जो योजनाएँ संचालित हो रही थी वो सभी योजनाएँ कमलनाथ ने बंद कर दी और ये थोप दिया कि शिवराज सिंह चौहान ने खजाना खाली कर दिया है। लेकिन जब सरकार गिरी वो शिवराज सिंह चौहान वापस सीएम बने तो सारी योजनाएँ फटाफट चालू हो गई, सड़कों के काम चालू हो गए, जल की योजनाएँ चालू हो गई, संबल योजना चालू हो गई, कन्यादान के लिए भी फंड रिलीज़ कर दिया गया है और भी कई सारी घोषणा करी। तो फिर कमलनाथ जी से मैं पूछना चाहता हूं कि अगर खजाना खाली कर दिया था तो शिवराज सिंह चौहान ने इतनी सारी योजनाएँ वापस चालू कैसे कर दी? कुल मिलाकर के शिवराज सिंह चौहान से जनता संतुष्ट थी। दो लाख रुपए कर्जे के चक्कर में बहकावे में आकर के गलती से कमलनाथ की सरकार बन गई थी। इसे मैं कहूंगा एक्सीडेंटल गवर्नमेंट, जो कि वापस गिर गई है और अब शिवराज सिंह चौहान स्थायी रूप से सीएम बनकर के वापस आए।
दिग्विजय सिंह ने सोशल मीडिया पर एक गद्दारी रिपोर्ट कार्ड पेश किया है 25 लोगों के खिलाफ।
देखिए, यहाँ पर इस प्रकार की कोई पोस्ट दिखाई नहीं दी है। अगर स्थानीय स्तर पर कोई भी इस प्रकार की पोस्ट डालेगा तो हम हमारी लीगल टीम के साथ में थाने जाकर के उनके खिलाफ एफआईआर डालेंगे।
कुछ चार हज़ार तकरीबन कुछ रुपए पर वोट बताया है। क्या लोकतंत्र में वोट की कीमत तय करना वो भी नोट से उचित है?
देखिए, लोकतंत्र की अपनी व्यवस्था है। लोकतंत्र के प्रति मेरी और हमारी पार्टी की अपनी आस्था है। हम उसको ईश्वर से, ईश्वर के तुल्य मानते हैं। तो पैसे की बात या नोट की बात, ये इस प्रकार की चर्चा हमें करना नहीं चाहिए और ना ही इस प्रकार की राजनीति की जानी चाहिए।
आप दोनों से आखिरी सवाल, क्या नारायण पटेल की बीजेपी में स्वीकार्यता हो गई है?
नारायण पटेल की भारतीय जनता पार्टी में हृदय से स्वीकार्यता हुई है और पूरी आस्था के साथ में हम उनको भारतीय जनता पार्टी में लाए हैं। हमारे भी रीति रिवाजों का वो पालन कर रहे हैं। हमारी पार्टी के गाइडलाइंस, हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस जो भी उनको वो भी फॉलो कर रहे हैं और विधायक बनने के बाद में उनको इन नियमों का पालन करना ही पड़ेगा।
जिले जिला संगठन के मुखिया सेवादास जी, क्या नारायण पटेल की स्वीकार्यता आम कार्यकर्ता तक हो गई है?
आम कार्यकर्ता तक हो गई है और हमारे प्रदेश के मुखिया माननीय शिवराज सिंह जी चौहान, वी डी शर्मा जी ने हमको फोन पर बताया और माननीय नंदू भैया ने कि आप लोगों के भरोसे माननीय नारायण पटेल जी भारतीय जनता पार्टी में हमने ले लिया है, आप उसको गुलाब गुलदस्ते जैसे संभाल के रखना है और जिस भरोसे पे हमारे पास आए हैं उस भरोसे पे जो सीट खोली उनने यहाँ पर छोड़ा है वो सीट को वापस लाना है। हम सब कार्यकर्ता की जवाबदारी है और क्षेत्र में कोई नाराजी नहीं है। रही सवाल नंदू भैया ने एक महीने के अंदर पूरे कार्यकर्ता संबंध में बिठा के ऐसी स्वीकार्यता कर दी कि आप कहीं भी विरोध के स्वर आपको नहीं दिखाई देंगे, आप विधानसभा में घूम लो आप।
ये थे जिलाध्यक्ष बीजेपी सेवादास पटेल और मांधाता विधायक पंधाना विधायक राम दांगोरे, जो दो साथ में कह रहे थे कि नारायण पटेल की स्वीकार्यता हो गई है। बीजेपी की पंचनिष्ठा में नारायण पटेल का विश्वास है। अब देखना होगा कि मांधाता की जनता इन दोनों ही नेता के दावे पर कितना खरा उतरती है। कैमरा पर्सन मनीष के साथ आशीष मंगलसोनी, बूंदी, मांधाता।